अलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश्व तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft World में अलग-अलग shapes को एक ग्रुप में combine कैसे करते हैं यानि कि उनको आप एक साथ move करा सकते हैं बहुत ही असान से steps में सबजेंगे तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर तीन अलग-अलग shapes आपको दिख रहे हैं किसी भी एक shapes को select कर लीजे तो महां लीजे कि बीच वाले shapes पे click करके हम इसको select कर लेते हैं तो जब आप इसपे click करेंगे तो ऊपर एक नया tab बन करके आएगा shape format का ठीक है shape format का tab भी दिख रहा है इसपे click कर दीजे तो जब आप shape format टैप पे click करेंगे तो यहाँ पर देखिए right side में आपको option आता है selection pane का यह देखिए रहा selection pane तो इसपे जब आप click करेंगे तो जितने भी shapes आपके page पर होंगे उस सब यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे तीन shapes आपको यहाँ पर दिखाई पड़ना है अब हमें क्या करना है इन सब को select करना है तो कैसे select करेंगे control button आपकी keyboard में है उसको दबा करके रखिए और सब पर एक एक करके click करते जाईए यह देखिए जैसे जैसे हम इस पर click कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर यह सारे shape जो है वो select हो चुके है सारे shape जो है वो select हो चुके है अब हमें क्या करना है यहाँ बीच में कहीं पर भी अपना cursor ले जा करके right click कर दीजे उसके बाद यहाँ नीचे grouping का option आ रहा है और इसके बगल में जब cursor आप ले जाएंगे तो यहाँ भी देखिए group का option आएगा बस इस पर click कर दीजे तो जैसे आप इस पर click करेंगे तो आप देखेंगे कि यह group में जो है combine हो चुके हैं अब जब मैं इनको नीचे move कराता हूँ तो यह देखिए एक साथ move होंगे यह देखिए ठीक है कहीं भी आप इनको एक साथ move कर सकते हैं